हेलो स्टूडेंट्स, आज फिर से मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक topic जिसका नाम है notice, और ये जो है WRITING skill के अंतर्गत आता है। और इससे पहले वाले video में हम lost and found notice के ऊपर चर्चा कर चुके हैं, परंतु उसके बारे में मैंने आपको बताया था कि यदि हमसे कोई चीज़ lost होती है तो हमने कैसे notice लिखना है, ये हमने उस video में, इससे पहले वाले video में बहुत अच्छे से सीखा। अब इस video में हम जानेंगे कि यदि हमसे कोई चीज़ जो हमारी lost हुई है उसकी notice भी हमने लिखी है, और यदि वही चीज़ किसी को प्राप्त हो जाती है तो वह अगर जानकारी देता है notice के माध्यम से अन्य लोगों को, तो वह किस प्रकार से लिखेगा, क्या रूपरेखा रहेगी, किस फॉर्मेट का यूज़ करेगा, क्या topic का यूज़ करेगा। तो चलो बच्चों ये देखते हैं, और ये एक इंपॉर्टेंट topic है। Lost and Found की notice मैक्सिमम टाइम exam में पूछी जाती है, और ये एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपसे lost के ऊपर notice लिखने के लिए बोले या found के ऊपर। कई बार वो found करके भी बोल सकता है कि आपने ये चीज़ प्राप्त करी है, आपको ये चीज़ कहीं पर मिली है, तो आप इन्फॉर्म करिए, write a notice in a box and inform to other students about the find article. जो भी आपको मिला है, जो भी वस्तु आपने पाई है कहीं पर भी, तो उसकी जानकारी आप अन्य लोगों को बताइए notice के माध्यम से। तो ये एक इम्पॉर्टेंट topic होता है और इस पर हम आज चर्चा करने वाले हैं। तो बच्चों सबसे पहले क्वेश्चन रीड करते हैं। हमारा यहाँ पे क्वेश्चन लिखा हुआ है, you are Girish Patel, you are study in ABC public school Satna MP, और यहाँ पे क्लास मैंने लिख दिया है class tenth, and you have found a wrist watch, मतलब कि आपको एक रिस्ट वॉच मिली हुई है। इससे पहले वाले video में मैंने सेम यही क्वेश्चन रखा था और मैंने बताया था कि हमारी रिस्ट वॉच जो है गुम चुकी है, परंतु यहाँ पर जो गिरीश पटेल नाम का स्टूडेंट है उसे एक रिस्ट वॉच मिली है। यहाँ पे उसकी रिस्ट वॉच गुमी नहीं है, उसने प्राप्त करी है, उसे कहीं पर मिली है। तो वह अब कैसे notice लिखकर लोगों को तक बताएगा, क्योंकि उसे तो नहीं मालूम कि ये पर्टिकुलर जो मुझे प्राप्त हुई है रिस्ट वॉच ये किसकी है। तो वह कोशिश करेगा कि मैं इतने सारे स्टूडेंट्स हैं, अब मैं किस किस को पास जाके पूछूं, इससे बेटर है कि मैं एक notice से इन्फॉर्म कर देता हूँ। यदि किसी की होगी तो वो खुद ही जो है उस जानकारी को लेकर आएगा। तो बच्चों सबसे पहले जैसे कि आपको मालूम है कि notice का कोई भी क्वेश्चन हो, सबसे पहले हमें उसको बनाने के लिए एक बॉक्स बनाने की आवश्यकता होती है with the help of scale. तो सेम इसी प्रकार से हम स्केल की मदद से बॉक्स बना लेंगे और हमने ऊपर स्कूल का नेम मेंशन किया है, वो भी बोल्ड और कैपिटल लेटर्स में लिखेंगे तो ज़्यादा हमारा इफेक्टिव बनेगा। उसके ठीक नीचे हमने notice लिखा है, notice के ठीक नीचे हमने topic लिखा है। Topic यदि lost के आर्टिकल का हो या found आर्टिकल का हो, आप दोनों ही केसेस में lost and found topic दे सकते हैं। उसी के notice के जस्ट बगल में हमें जो है डेट मेंशन करनी, जिस तारीख को notice लिखी जाएगी वो वाली डेट ही इस कॉर्नर पर आती है। उसके बाद हमें मेन बॉडी पे आना है। तो अब हमने प्राप्त करी है एक रिस्ट वॉच, तो हमने यहाँ पे लिखा है it is to inform that I have found a wrist watch. मैं ये लोगों तो, या मैं सबको बताना चाहता हूँ कि मैंने पाई है एक रिस्ट वॉच। कहाँ पर पाई है? स्कूल के प्लेग्राउंड में पाई है, मतलब स्कूल के विद्यालय का जो खेल का मैदान होता है वहाँ पर मैंने एक हाथ की कलाई की जो घड़ी होती है वो प्राप्त करी है, पाई है। It is of Titan wrist watch, और ये जो है टाइटन की रिस्ट वॉच है। And if it belongs to anybody, यदि हमसे कोई चीज़ हमें मिली है तो हम लिखेंगे कि यदि ये किसी व्यक्ति से संबंधित है, if it belongs to anybody he and she can take it back, यानी कि यदि वो लड़का है या लड़की है जो भी है वो, वह पुनः प्राप्त कर सकता है। He and she can take it back from the principal office, यानी कि प्राचार्य के कक्ष से, आपका जो कार्यालय है वहाँ से वह व्यक्ति, चाहे वो बॉय हो या गर्ल हो, वो अपनी रिस्ट वॉच को पुनः प्राप्त कर सकता है after giving details of the item. अब यदि हमने बोला कि भाई हमें एक चेन मिली है या हमें एक रिस्ट वॉच मिली है, तो हमको जिस जो बहुत सारे लोग वहाँ पे मेंबर खड़े हो सकते हैं कि वो हमारी है, हमारी, हम कैसे पता करेंगे कि वो जो चीज़ हमें मिली हुई है वो एक्चुअली मायने में, अगर मान लो तीन चार उसके दावेदार खड़े हो गए कि हमारी है, तो हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। तब उसके लिए ये रहता है कि जिस व्यक्ति की अगर रिस्ट वॉच या जो भी चीज़ हमें मिली है, अगर वो व्यक्ति संबंधित व्यक्ति की ही है जो दावा कर रहा है कि ये मेरी है, तो उसे कुछ ना कुछ उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन बतानी पड़ेगी। इसीलिए यहाँ पे लास्ट लाइन लिखा हुआ है कि यदि ये किसी की है तो वह प्रिंसिपल का जो ऑफिस है वहाँ से इसको पुनः प्राप्त कर सकता है, अब इसकी पूरी जानकारी देने के बाद। यानी कि यदि जो भी प्रिंसिपल ऑफिस में इसको लेने के लिए जाएगा और ये बोलेगा कि ये मेरी रिस्ट वॉच है, तो उसे पहले रिस्ट वॉच लेने से पहले उसकी डिटेल बतानी पड़ेगी और उसको जानकारी बतानी पड़ेगी कि वो किस कलर की है, कैसी है, कुछ हिंट ऐसी बतानी पड़ेगी जिससे ये क्लियर हो जाएगा कि हाँ ये उसी की है और ये सही बोल रहा है। और उसके बाद वो जब डिटेल्स बता देगा तब उसको प्रचार कक्ष से उसकी जो रिस्ट वॉच गुमी है वो उसे पुनः दे दी जाएगी। तो इस प्रकार से बच्चों लॉस्ट एंड फाउंड की notice लिखना पड़ता है। और यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि हमें रिस्ट वॉच की ही टॉपिक पर लिखने के लिए आए, हमें कोई भी टॉपिक, कोई भी आर्टिकल पर लॉस्ट या फाउंड की notice लिखने के लिए आ सकती है। दोनों ही केसेस में हम lost and found topic बनाते हैं। और लास्ट में, जैसे कि मैंने पहले भी बता रखा है, लास्ट में जो भी राइटर होगा notice का, जिसने notice को लिखा है, तैयार किया है, उसका नेम यहाँ पर मेंशन होता है। तो गिरीश पटेल नाम के बच्चे को रिस्ट वॉच मिली थी तो उसने notice बनाई, इसीलिए लास्ट में उसने अपना नेम मेंशन किया और उसकी जो पोस्ट है वो उसकी क्लास होगी, तो वह जो है टेंथ क्लास का स्टूडेंट है, तो उसने यहाँ पर अपनी क्लास का मेंशन किया है।
सेम जब आपकी notice पेपर में बन जाती है, कॉपी पर बन जाती है, तो उसका ओवरऑल जो फॉर्मेट है वो कुछ इसी प्रकार से दिखना चाहिए जैसे यहाँ पर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। आप बाकायदा with the help of scale की मदद से आप बॉक्स बनाइए और ऊपर की जो फॉर्मेट है, ऊपर की जो चीज़ें दो तीन पॉइंट्स पर आपको बहुत अच्छे से फोकस करना है। जितना अच्छे से आप अपने स्कूल का नेम मेंशन करेंगे, notice मेंशन करेंगे, प्लस अच्छा टॉपिक लिखेंगे, तो डेफिनेटली आपके दो नंबर तो वहाँ पर फिक्स ही हैं। और यदि डेट भी आपने सही जगह पे लिखी है तो आपके दो नंबर तो फिक्स हैं। उसके बाद जो तीन नंबर होते हैं वो आपके जो मेन बॉडी है उसमें यदि कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक आप कर रहे हो, कोई आप सही से सेंटेंस नहीं बना रहे हो, तो आपका यहाँ पर नंबर कटते हैं। अन्यथा आपके नंबर वहाँ पर यदि आपने आप अच्छा वर्ड पावर यूज़ करके बहुत अच्छे से यहाँ पे कंटेंट बनाया है तो उसमें आपको नंबर निश्चित मिलते हैं। तो इस प्रकार से ओवरऑल लुक होता है lost and found notice का। और ये एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अक्सर ये एग्ज़ाम में पूछा जाता है कि lost and Found के टॉपिक पर एक notice लिखिए। तो notice जब भी हमें lost and Found की आए तो हम इस प्रकार से लिखेंगे तो हमें निश्चित ही पूरे नंबर इसमें आराम से मिल सकते हैं, बशर्ते हमारा जो फॉर्मेट है वो किसी भी प्रकार से गलत नहीं होना चाहिए और पूरी चीज़ों का हमें पालन करना चाहिए। तो बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से पसंद आया होगा। यदि आपको इसमें किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत या किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन होगा तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली उसका आंसर दूँगी। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये अच्छा लगा होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं अन्य कोई विशेष जानकारी लेकर, कुछ अच्छी आपके related to the study topic लेकर मैं फिर से हाजिर होंगी। तब तक के लिए इतना ही। Thank you.